सब्सक्राइब कीजिए अंजली न्यूस कॉर्णर चैनल को और साथ की में बेल आइकम को दुपाईए ताकि आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अंजली चेहरे पर हसी छा जाते है आँखों में सरूर आ जाता है जब तुम मुझे अपना कहते हो मुझे खुद पर गरूर आ जाता है जिहां आपने सही सुना हम आज की डेली राशिपल की बात कर रहे हैं सबसे बले आज इनका बाचे है या अनवर्सरी है उनको मेरे दरब से ठेर सारे गुद विशिस तो चलिए अब शिरू करते हैं हकूमत वही करता है जिसका दिनों पर राज हो वरना यू तो गलिक के मुर्गों के सर पर भी ताज होता है भीड में खड़े होना मकसद नहीं है मेरा बलकि भीड जिसके लिए खड़ी है वो बनना है मुझे आपको भी भीड का हिस्सा नहीं बनना आपको तो इतहास रचना है ना पेशी होगी नętगा अब जो भी हमसे उलछेगा सीधा था होगा हम आज भी अपने में दम रखते हैं होशृण जाते हैं लोगों के जब हम कदम रखते हैं आप में भी जितना जिस्वा है कि आ जहां जाते हो वहाँ पनी चाप छोड़ देते हो जिससे एक बार मिलते हो वो आपको कभी नहीं भूलता ये तो हम हैं जो पना प्यार निभा रहे हैं जिस दिन छोड़ कर चलेगे और कात का पता चल जाएगा तुझे चलिए शुरुबात करते हैं आज के पन्चांग से तो दिन रहने वाला है आज का गुरुवार का दिन विक्रम सम्वर 27 तर महीना रहेगा आज का चैत्र का कृष्ण बख्ष की आज द्वादेशी तिथी बन रही है जो की अगले दिन की तीन बचकर 17 मिनट तक चलने वाली है और इसके आगे तुरुदेशी तिथी बनी रहेगी योग की बात करें तो शुभः योग है दो पहर के एक बचकर 49 मिनट तक ही चलेगा और आगे शुकले योग बन रहा है नक्षत्र की बात करते हैं तो शत्भीशा नक्षत्र बन रहा है अगले दिन की सुभः के 4 बचकर 57 मिनट तक ही चलेगा और इसके आगे पूर्व भाद्रपद नक्षत्र बनेगा सुरी उदे की समय के अब बात करते हैं तो उसका ठाइम रहेगा सुभः के 6 बचकर 3 मिनट पर सुर्यस्त का समय रहेगा शाम के 6 बचकर 42 मिनट पर चंद्र उदे का समय है वो रहेगा अगले दिन के 4 बचकर 45 मिनट पर चंद्रास्त का समय रहेगा 3 बचकर 24 मिनट पर रितु रहेगी वसंतरी तु चंद्र राशी रहेगी कुम्भराशी अब बात करते हैं आज के शुब समय के तो शुब समय जो है वो आज का रहेगा सुबहा के 9 बचकर 13 मिनट से लेकर के ठीक 10 बचकर 48 मिनट तक और जो राहुकाल का समय है वो रहेगा दोपहर के एक बचकर 58 मिनिट से लेकर के तीन बचकर 33 मिनिट तक याद रखीगा कि राहुकाल के समय कोई भी और किसी भी तरह का शुब काम जो है वो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है तो चरी अब जान लेते हैं आज के डेरी राजी फल के बारे में सबसे पेले में आपको पता दू के जाव के लिए जो है लखी कलर बन रहा है ग्री कलर और लखी जो नंबर है वो नंबर तीन रहेगा सितारे कहते हैं कि दिन की शुरुवाद सफलता हिस्से होगी आपकी काम से जुड़े मान सम्मान और महनत का उचित श्रे आपको मिलस पाएगा व्यक्तिकत जीवन में रिष्टों के तरफ खास ध्यान भी रहेगा आपका आपके शब्दों से नजीके रिष्टिदार आज थोड़े बहुत दुखी हो सकते हैं परिवार के साथ आपके से कुछ लोगों का विवाद उत्पन हो सकता है आपसे छोटे व्यक्ति आपके निरने से सहमती नहीं दिखाएंगे अपने हंकार और गुसे को आपको कावो में रखना होगा विनमरता, सहनशीलता, शीतलता आपको अपने अंदर लाने पड़ेगी दूर की अत्रा अगर ना करें तो बैठे रहेगा और हाँ बजार की उर्पटाग चीजें मत खाईएगा साथ में आज इस सितारे कहते हैं कि आज आपके marketing या media से related कुछ important काम वो complete हो सकते हैं जिसे कि आपके जो आर्थिक सिती है उसमें काफी हद तक सुधार हो सकता है सुधार से related करी अवसर भी आपको मिल पाएंगे किसे भी phone call को नजर अंदास नहीं करना है आपको हर call को attend कीजिए, क्या पता कोई call आपके लिए फायदे मंद साबित हो आज कोई friend या इसे दरा आपकी भावनाओं का गलत फायदा भी उठा सकता है सचेत रहना होगा, कहीं से धोका भी मिल सकता है, कोई fraud कर सकता है आपके साथ इस समय कुछ भविश्य से related जो है योजनाए अधर में अटक जाएंगी, दूसरों से उमीद करने के बज़ाए अपनी काबलियत पर भरोसा रखना जादा पैठर रहेगा आप खुद की मेहनत पर, खुद के बलबूते पर सब कुछ ठीक कर सकते हैं, बस आपको खुद पर विश्वास होना बहत जरूरी है पैसे से जुड़ी विवहार में सतर करहना होगा, लेन दिन में सावधानी बढ़ती है, दोस्ते या जान पहचान के लोगों के साथ हो रही लेन दिन को कहें लिख कर रखेगा दोस्त के द्वारा नया अवसर आपको मिल सकता है, फिर भी सारी बातों को उच्छी तरह से परक कर ही, काम का फैसला लिजेगा आज घर या प्लॉट से जुड़े विवहार में प्रगती हो सकती है, लोन के प्राप्ती भी असाने से हो पाएगी आपको सोने के खरीदारियां विक्री को भी टाल दे, थोड़े दिनों के बाद ही आप खरीदारियां विक्री जरूर कीजेगा साथ में आज आपका अपने कार्यों के प्रती पूरी क्षमता के संगठित होना, हर इशित्र में आपको सफ़दा दिलवा सकता है आप तो हर मुश्किल मुकाम को परिश्रम के जरी हासल करने में सक्षम है बातचीत के जरी चल रहे कोई मस्लों का हल भी मिल सकता है, समाधान हो सकता है आज अप्री और अश्यूप समाचार मिलने से मन कुछ व्यतित सा रहेगा जिसका अशर आपकी कारिक शम्ता पर भी पढ़ता नजर आएगा आपको बाहरी विक्त्यों के साथ किसी प्रकार के बहस मुहस्य में ना पढ़ियेगा क्योंकि इसका जो नेगिटिव असर है वो आपकी परिवार पर भी बढ़ सकता है चो चलिए बात कर लेते हैं आज की बिजनस और के बारे में आज सांजेदारी से रिलेटर विवस्था में किसी बात को लेकर समंद आज थोड़ी खराब हो सकते हैं इसलिए सावधानी बरतरी जरूर है आपको खुद के विवसाई के लिए जिस कारे के लिए आप प्रयासरत थें आपने मेहनत की थी उस काम की सिद्धी के लिए समय बहुत ही बढ़िया है यानि कि आपको जो है सफता हासल लग सकती है बैंक से जोड़ी व्यक्ति मानसिक तलीफ का सामना कर सकते हैं जिससे जो हैं आपके घर का महाल भी दूशित हो सकता है यानि कि खराब हो सकता है आज मार्केटिंग से लिए कारियों में जादा ध्यान देने की जरूरत है और अपने संपर्क सूत्रों को और भी जादा मजबूत बनाएए नौकरी बेशा व्यक्तिव का कोई प्रोजेक्ट निरस्त हो सकता है जिसकी वज़े से उन्हें दुबारा महनत करनी पड़ेगी और उतना ही टाइम स्पेंट करना पड़ेगा आज स्टूर्ण्स को भी काफी अच्छी चगव पर प्रकती हासिल हो सकती है अगर आप जौब की तलाश कर रहे हैं तो स्टूर्ण्स को अच्छी जौब मिल सकती है इसे के साथ इस सितारे आपके बारे में ये भी कहते हैं कि आज आपको जो है जादा से जादा किसी पर भरोसा नहीं करना है बल्कि अपने बल्वोते पर ही सब कुछ करना है धीरज मत खोगे गाज आज कई लोगों जो थोड़ी बहुत हानी देखने को मिल सकते है लेकिन जारतर जो है पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आपको तो चलिए वागे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ की पारे में तो लव लाइफ कहती है कि किसी भी प्रकार का फैसला लेने में जीवन जाति की सलाह और सहयोग आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित हो सकता है परिवारिक बातावरन भी आज जो खुश्णवा बना रहेगा एक दूसरे में काफी अच्छी चीज़े हो सकती हैं आप में पति-पत्ने के बीज बहुती अच्छी बाते होती नजर आएंगी आप दोनों कहीं किसी रिष्टेदार की घर टाइम स्पेंट कर सकते हैं पति-पत्ती में आप से सामंजस से ठीक ठाक है दोस्तों के साथ भी परिवारिक गेट टोगेदर होने इसे पुराने यादगार बाते ताज़ा हो सकती हैं आज आप अपनी शादी की आल्बम को देखकर यादों को ताज़ा भी कर सकते हैं पार्टर के सायोग से जीवन की कठिन परिस्ति का सामना करने में आपको बहुत यासानी हो सकती है आप एसे कुछ लोगों के पार्टर्स को कोई प्रॉबलम हो सकती है तो आप उनकी सिहत का भरपूर मात्रा में ध्यान लगना चाहिए उन पर गौर फर्माना चाहिए छोटी बिमारी भी श्रीर पर गहरा असर दिखा जाती है इसलिए किसे भी बिमारी को अंदेखा मत करें ऐसे रेटी की आप मेंसे कुछ लोगों को तकलीफ हो सकती है जादा चाय पीना ऐसे रेटी को निमंतन दे सकता है इसलिए चाय के मात्रा आपको कम करनी चाहिए और हाँ साथ में जंक और ओईली फूर्स भी कम करने चाहिए स्वास्त्य आज कुछ नरम भी रहेगा कंजोरी और मनोबल में कमी महसूस हो सकती है इसके लिए आपको उचित खान पान ध्यान रखना है और अपनी डाइट को संपुन मात्रा में लेना है ताकि दिन भर आपको एक्टिवनस महसूस होती रहे और आप चुस्ती से हर काम को कर पाए तो चलिए बात कर लेते हैं आज के विशेश्युपाई के बारे में तो जाप के लिए भी शेश्युपाई केहता है कि आज आपको जो है गाइतरी मंत्र या सूरी के मंत्रोगा जो है जाप अविश्य करना चाहे इसे जो है आपकी जो हर चीज है उसमें बहुत ये बदलावाता नजर आएगा आपकी तरब चीज लोग हैं वो कापी अट्रेक्टिव होते नजर आएगे साथ में अगर आप चो है चंदन का तिल्लक अपनी इश्ट दिव को लगाते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा तो दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूलेगा धन्यवाद